ऐसे fast.
Hello everyone, welcome to my channel Sahu Academy. So guys, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी सेफ होंगे। सो गाइस, AKTU ने कल फाइनली एक नोटिस रिलीज़ किया था जिसमें उन्होंने बताया कि बीटेक, बी फार्म, एमबीए और MCA course and all other courses के लिए जो आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो 25 सितंबर यानी आज से स्टार्ट हो जाएंगे 5 पीएम से। सो गाइस, इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि आपको अपना रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कैसे कंप्लीट करना है बिना कोई मिस्टेक किए हुए। अगर उससे पहले आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए गाइस, वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो गाइस, रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको AKTU की ऑफिशियल वेबसाइट पर आने होगा, जो कि है A K T U dot A C dot in. या आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से डायरेक्टली इसे ओपन कर सकते हैं। लिंक ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर इस तरीके का इंटरफेस मिलेगा। आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको एक रजिस्ट्रेशन स्टार्ट क्लिक here यहाँ पर लिखा है, इस पर एक बार आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे एक नेक्स्ट पेज हमारे पास ओपन होगा। फिर आप नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है BTech counselling for JEE mains candidate and UPCET, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद हमारा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। नीचे हम स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है new candidate registration. New candidate registration पर आप क्लिक करेंगे। रजिस्ट्रेशन क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ डिक्लेरेशन आ रहा है, इसके लिए आप अपने फ़ोन को एक बार रोटेट करके देखिए। जैसे आप फ़ोन अपना रोटेट करेंगे, यहाँ से टर्म्स एंड कंडीशन आ रही हैं, आपको उसको एक बार एग्री करना होगा। अगर ये ना हो तो आप सिंपली थ्री डॉट्स पर क्लिक करके इसे डेस्कटॉप साइट पर कर सकते हैं। Then I agree पर आप क्लिक करेंगे। I agree पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, सबसे पहले आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है, then उसके बाद I agree पर क्लिक करना है। फिर आप यहाँ से अपना दोबारा से फ़ोन जो है वो रोटेट कर सकते हैं। अब इजीली फ़ोन जो रजिस्ट्रेशन है वो फिल हो जाएगा। Then यहाँ पर देखिए पर्सनल डिटेल हमें फिल करनी है। टाइप ऑफ रजिस्ट्रेशन यहाँ पर दिया गया है, तो यहाँ पे थ्री टाइप के रजिस्ट्रेशन आपको दिए गए हैं, JEE mains, BTech candidate only, या नहीं आप बीटेक में एडमिशन लेना चाहते हैं और जेईई मेंस की रैंक से तो आप फर्स्ट वाला सेलेक्ट करेंगे। यूपीसीईटी अगर आपने दिया है और जेईई मेंस की दोनों की रैंक आपके पास है तो आप सेकंड, और अगर यूपीसीईटी के यूजी कोर्सेज कैंडिडेट है ओनली यूपीसीईटी रैंक, यानी यूपीसीईटी की रैंक ही आपके पास, तो आप थर्ड करेंगे। तो जैसे कि मुझे जेईई मेंस के बीटेक के कैंडिडेट के लिए भरना है तो मैं फर्स्ट वाला सेलेक्ट करूँगा। यहाँ पर जैसे आप फर्स्ट वाला सेलेक्ट करेंगे, इसके बाद यहाँ पर आपको जेईई मेंस का एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर डालना होगा। एप्लीकेशन नंबर डालने के बाद यहाँ पर कैंडिडेट का नेम है, उसके बाद मदर नेम है, then उसके बाद date of birth, gender and security pin को डाल के आप सबमिट पर क्लिक करेंगे। Then उसके बाद आपके पास ये वाला पेज ओपन होगा। यहाँ से आप पर्सनल जो डिटेल है वो फिल कर दिए। यहाँ से आपको फिर मोबाइल नंबर डालना है, ईमेल आईडी डालनी है। Then उसके बाद अपना पासवर्ड यहाँ पर टाइप करना है। फिर उसके बाद पासवर्ड को कंफर्म करने के बाद सिक्योरिटी पिन डालने के बाद आपको सबमिट एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। ये सारी चीज़ें आप ध्यान से बढ़िए भरिएगा, because इसी से आपको लॉगिन करना है।
सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपके पास ओटीपी आएगा आपके मोबाइल नंबर पे और ईमेल आईडी पर। ओटीपी आपको डाल के सिक्योरिटी पिन डाल सिक्योरिटी पिन डालना है। देन उसके बाद वेरीफाई एंड फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जो हमारा एप्लीकेशन फॉर्म रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो पूरा कंप्लीट हो गया है। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद आपको यहाँ पर ये इस तरीके का इंटरफेस आएगा। रजिस्ट्रेशन फॉर्म आप देख सकते हैं स्टेटस कंप्लीटेड आ रहा है। देन इसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म, कॉन्टैक्ट डिटेल और सारी चीज़ें हमें भरनी है। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर फिर से एक एप्लीकेशन फॉर्म वाला टैब आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे हमारे पास जो एप्लीकेशन वो ओपन हो जाएगा। एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो चुका है। यहाँ पर आपको डिटेल डालनी है एप्लीकेशन फॉर्म की। सबसे पहले क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन फ्रॉम कि कहाँ से आ, कौन से स्टेट से आपने, अगर यूपी से क्या है तो यूपी आप सेलेक्ट करेंगे, अदर देन यूपी है तो आपको अदर देन यूपी सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ से ये सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ से अपना डोमिसाइल, देन कैटेगरी, देन उसके बाद यहाँ पर कोई सब कैटेगरी है, ट्यूशन फ़ी, देन उसके बाद यहाँ पर हैविंग रूलर वेटेज अगर कोई है तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप नो कर देंगे एंड सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट स्टेप में यहाँ पर कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस डालना है। यहाँ पर अपना पूरा एड्रेस डालेंगे, स्टेट डालेंगे, डिस्ट्रिक्ट एंड पिन कोड डाल के। अगर आपका correspondent and permanent address same है तो यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे, अगर अलग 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 है तो आपको पूरा फिल करना होगा। देन उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपको अपनी क्वालिफिकेशन डिटेल यहाँ पर भरनी है, पासिंग स्टेटस और यहाँ पर पासिंग ईयर आपको डालना है, रिजल्ट मोड आपको सेलेक्ट करना है। देन इसके बाद नीचे आपको यहाँ पर सारे सब्जेक्ट्स जो भी आपके क्लास ट्वेल्थ में सब्जेक्ट्स थे उनके आपको यहाँ पर मार्क्स फिल करने हैं। मार्क्स फिल आपको करने हैं, मार्क्स ऑब्टेन आपको यहाँ डालने हैं और उसमें से आपके कितने मार्क्स आपने गेन की वो यहाँ पर आपको डालने हैं। देन उसके बाद सिंपली सेव एंड नेक्स्ट पर आप क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अब अपने अपलोड करने हैं सारे सर्टिफिकेट। सबसे पहले आपको यहाँ पर ओबीसी का सर्टिफिकेट अगर आप कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो वो आपको डालना है। उसके बाद क्लास टेंथ का सर्टिफिकेट यहाँ पर अपलोड करना है। एकेडमिक क्वालिफिकेशन एग्जाम मार्कशीट यानी आपको ट्वेल्थ की मार्कशीट भी यहाँ पर अपलोड करनी है। देन उसके बाद यहाँ पर जेईई मेंस का अगर आपके पास एडमिट कार्ड अभी अवेलेबल है तो उसे भी आपको यहाँ पर अपलोड करना है। ऐसे ही आपका जो स्कोर कार्ड है जेईई मेंस का उसे भी आपको अपलोड करने के बाद यहाँ पर सबमिट एंड प्रीव्यू पर क्लिक करना है। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद आप यहाँ से अपने पूरे एप्लीकेशन का प्रीव्यू देख सकते हैं। यहाँ पर आपकी पर्सनल डिटेल, सब कैटेगरी डिटेल एंड सारी क्वालिफिकेशन डिटेल अब सारी आपको यहाँ से शो हो जाएंगे। नीचे आप स्क्रॉल करेंगे यहाँ पर आपको सारे के सारे आपके डॉक्यूमेंट्स भी दिख जाएंगे। नीचे आपको स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आपको डिक्लेरेशन वाले को एक बार चेक करना है। देन उसके बाद यहाँ से सेव एंड फाइनल सबमिट पर क्लिक करेंगे। फाइनल सबमिट करने के बाद यहाँ से do you wish the final submit आ रहा है, फिर इसमें भी आपको येस प्रेस करना है। जैसे आप येस पे प्रेस करेंगे लास्ट हमारा बचता है अब पेमेंट का ऑप्शन। यहाँ पर आएंगे पे रजिस्ट्रेशन फ़ीस पर और यहाँ से रजिस्ट्रेशन फ़ीस जो है वो पे कर देंगे। देन हमारा जो पूरा एप्लीकेशन फॉर्म है वो कंप्लीट हो जाएगा।